Love with all your missing someone.
कविता का शीर्षक है, पर्दे से गुम हो गई स्त्रियाँ। मैं पर्दे से गुम हो गई स्त्रियों के बारे में सोच रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि क्या उन्हें कोई नायक नहीं मिला जो उनको लापता होने से बचा लेता। मैं पर्दे से गुम हो गई स्त्रियों के बारे में सोच रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि क्या उन्हें कोई नायक नहीं मिला जो उनको लापता होने से बचा लेता। मैं बचपन में देखी गई उन अभिनेत्रियों को खोज रहा हूँ जिनके चेहरे की कथा उम्र के दो दशकों में मुझे कहीं नहीं दिख रही। क्या अभिनेत्रियों की उम्र इतनी कम होती है? मैंने परियों की कहानियाँ सुनी हैं। परियाँ सुंदर होती हैं, परियाँ जादू जानती हैं, परियाँ अचानक गायब हो जाया करती हैं। क्या वे सभी अभिनेत्रियाँ गायब होने की कला जानती थीं? मुझे बताया गया कि कलाएँ आत्मा गढ़ती हैं, कलाकार उसका मजदूर होता है। तो क्या मजदूरी नहीं मिलने की वजह से उन्होंने काम पर आना बंद कर दिया? ऐसी कई स्त्रियाँ हैं और कई पर्दे हैं जो हमारी आँखों में टंगे होते हैं। घर पर्दा है, स्कूल पर्दा है, कॉलेज पर्दा है, नौकरी पर्दा है। इन जगहों में साथ काम करने वाली स्त्रियों को मैंने कभी नहीं देखा मेरी तरह कविता लिखते हुए या अपने मन से कहीं भी चले जाते हुए। यहाँ तक कि यह कहते हुए भी नहीं सुना कि माँ बनने से पहले एक बार तो ताजमहल की यात्रा ज़रूरी है। पता नहीं वे फिर कभी ताजमहल देख पाएंगी भी या नहीं इस राजनीतिक समय में। मैं पर्दे से गुम हो गई स्त्रियों के बारे में सोच रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि क्या ताजमहल की राजनीति से सदियों पहले उनके उम्र को लेकर एक स्वर में राजनीति हो चुकी है।